नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चले तो उसके अंदर एनटीपीसी का क्वार्टर थ्री का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था। तो उसके रिजल्ट के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए दोस्तों, मैं पूरा एनालाइज नहीं करता हूँ रिजल्ट्स को, मैं ओवरव्यू करता हूँ, बस उतना बताता हूँ रिजल्ट अच्छा आया ख़राब आया और कैसे रहने वाला आगे का ट्रेडिंग इस कंपनी के बारे में, वो थोड़ा सा एनालाइज करके आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अगर आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होता तो प्रॉफिट कर लीजिए और लॉस में तो लॉस को कवर कर लीजिए। बट मेरा उद्देश्य यही होता है कि हमारे चैनल के साथ जो भी व्यक्ति जुड़ रहा है वो व्यक्ति किसी भी तरह की कैपिटल लॉस ना करे, क्योंकि मैं ना कोई आपको इंट्राडे देता हूँ ना कोई आपको शॉर्ट टर्म टारगेट देता हूँ, सारे शॉर्ट कॉल देता हूँ मैं आपको, उसके हिसाब से आपको ट्रेडिंग करवाता हूँ मैं आपको। तो बेसिकली मेरा पर्पस ये रहता है कि आप लोगों का किसी भी तरह से कोई भी कैपिटल लॉस ना हो। तो बेसिकली मैं किसी भी तरह का ये पूरा फंडामेंटल एनालाइजर नहीं है, मैं डिस्क्लेमर अभी बता रहा हूँ, पूरा फंडामेंटल एनालाइजर नहीं होता, ये ओवरव्यू होता है। बस इतना होता है कि आप लोगों को एक्सप्लेन हो जाए कि आप लोगों को करना के आगे के लिए आगे का व्यू क्या है वो आपको क्लियर हो जाए, रिजल्ट का इम्पैक्ट पता चल जाता है आपको, आगे का व्यू कैसा हो उसके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर प्लीज़ वीडियो का पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले। एनटीपीसी लिमिटेड तो बेसिकली गवर्नमेंट सेक्टर का शेयर, गवर्नमेंट सेक्टर है कंपनी, पीएससी कंपनी है, अंडरटेकिंग कंपनी है। तो बेसिकली करती क्या है उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की जरूरत है। यानी पावर सेक्टर के पावर जनरेशन के अंदर है, कॉल माइन बाकी चीज़ों से ये लोग पावर पूरा बहुत बड़ा वेंचर उन्हों का, और इनको जो भी अब बजट आएगा बजट में एनटीपीसी को कुछ ना कुछ सपोर्ट मिलने वाला है, क्योंकि गवर्नमेंट पावर सेक्टर को लेकर कुछ ना कुछ एक्टिव अग्रेसिव कोई ना कोई अनाउंसमेंट करने वाली है और कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलने वाला है। जैसा भी मैंने सुजलॉन के बारे में कॉल बताया आपको, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अब दिया तो वहाँ भी अच्छी खासी अर्निंग देखने को मिली। तो अब एनटीपीसी के अंदर कैसा रहा उसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए एनटीपीसी लिमिटेड का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कल के दिन आया था, उनतीस जनवरी को आया था। आज तीस जनवरी और दिन के दो बज के तीस मिनट हो रहे हैं। तो कल जब इसका रिजल्ट आया था शाम को आया था, मार्केट ऑफ था, चल कल मार्केट ओपन होगा तो फिर से इसमें तेजी देखने को मिलेगी। फ्राइडे के दिन भी हमें तेजी देखने को मिला था, अब हमें मंडे के दिन में इसमें तेजी देखने को मिलेगी। तेजी की वजह इसके अंदर आउटकम क्या निकल गया, देखिए सबसे पहले कंपनी इस रिजल्ट के अंदर क्या है, चार रुपये का इन्होंने डिविडेंड भी दिया है, ये आपको क्लियर हो गया। इन्होंने चार रुपये का डिविडेंड भी दिया है, इनका फेस वैल्यू शेयर का है दस रुपये का, चार रुपये का इन्होंने डिविडेंड दिया है। एक चीज़ क्लियर हो गई इनकी इनकम करोड़ में। तो चलिए हम स्कैनर के साइड पे चलते हैं, सब समझते हैं इसका कैसा रिजल्ट रहा। तो NTPC limited आपको Bsc Nse दोनों पर रजिस्टर्ड है। इसका मार्केट कैप है एक लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपये का, एक लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ का इसका मार्केट कैप है। स्टॉक पी चला एट पॉइंट फोर्टी सिक्स का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा five eight point fifty seven percent का, बुक वैल्यू इसकी चौंतीस रुपये की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका है बारह पॉइंट सिक्स परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया फोर पॉइंट थर्टी नाइन परसेंट का, फेस वैल्यू इसका दस रुपये का।
देखिए कंपनी ऑलवेज ट्रेड कर रहा है, इसका ट्रेड बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग ट्रेड कर रहा है, शेयर 1.05 के अकॉर्डिंग कर रहा है। अभी तक डिविडेंड दी लेना और dividend healthy pay out maintain रखा है 37.14% के हिसाब से। और इसके अंदर देखिए प्रॉफिट और लॉस देखेंगे हम इसका क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का, देखिए चलते हैं अब। तो अब देखिए इसके अंदर कैसा है इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। देखिए दिसंबर क्वार्टर थ्री रिजल्ट के अंदर इनका टोटल इनकम आई है, टोटल अर्निंग जो आई है इस क्वार्टर में रेवेन्यू ऑपरेशन के द्वारा तैंतीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की, तैंतीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की। इनका एक्सपेंस हुआ है बाईस हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको टोटल दस हज़ार नौ सौ सैंतालीस नौ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट कितना है दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का। और अदर इनकम जो इनकी निकल गई है इस क्वार्टर में सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए की। तो इसमें इसका नेट प्रॉफिट आता है चार हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट कितना है चार हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का। ईपीएस इनका है फोर पॉइंट सिक्सटी फोर पे का। अब लास्ट क्वार्टर में इनकी इनकम थी बत्तीस हज़ार चार सौ चार करोड़, वो बढ़ के हुई है तैंतीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़। और एक्सपेंस था इनका तेईस हज़ार चार सौ तेईस, वो बढ़ के हुआ बाईस हज़ार तीन सौ, घट के हुआ है बाईस हज़ार तीन सौ उन्नीस। तो आप देखेंगे एक्सपेंस जो होता है इस क्वार्टर में घटत देखने को मिली इन्होंने, यानी कि अपने कर्ज खर्चे में कम, कमी करी है। तो बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि बढ़त के साथ साथ इतना अच्छा रेवेन्यू जनरेट करने के बाद भी इन्होंने अपना कर्जे यानी जो इन्होंने खर्चे वो कम किए हैं। अब इनका ऑपरेशन प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर में था आठ हज़ार नौ सौ अस्सी, वो बढ़ के हुआ है दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर। और ऑपरेशन और देखिए और अदर इनकम थी अदर अदर इस लास्ट क्वार्टर में एक हज़ार पाँच सौ अठारह, वो घट के हुई है सात सौ निन्यानवे। तो इसमें थोड़ा डिफरेंशियल देखने को मिला है, बट ऑपरेशन प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़त देखने को मिली, अदर इनकम में घटत देखने को मिली हमारे को। अब इसका नेट प्रॉफिट है इस क्वार्टर में तीन हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, वो बढ़ के हुआ है चार हज़ार चार सौ निन्यानवे। तो बढ़त देखने को मिली ऑपरेशन प्रॉफिट में भी, नेट प्रॉफिट के अंदर। अब ईपीएस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर लास्ट क्वार्टर में ईपीएस था थ्री पॉइंट थर्टी सेवन और बढ़ के हुआ फोर पॉइंट सिक्सटी फोर। तो ईपीएस में भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। अब चलिए चलते हैं इसके ईयर ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो लास्ट ईयर सेल थी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़, वो बढ़ के हुई है तैंतीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की। और एक्सपेंस था बाईस हज़ार छः सौ बाईस अट्ठारह हज़ार सात सौ पिचासी, वो बढ़ के हुआ बाईस हज़ार तीन सौ उन्नीस। तो ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो last last year operation profit था आठ हज़ार सात सौ इकतालीस, वो बढ़ के हुआ दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर। तो ऑपरेशन प्रॉफिट में बढ़त देखने को मिली है, सेल में बढ़त देखने को मिली हमें year year quarter quarter wise भी। अब नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में net last year net profit था तीन हज़ार सात सौ छियासठ, वो बढ़ के हुआ चार हज़ार चार सौ निन्यानवे। तो ऑपरेशन प्रॉफिट भी नेट प्रॉफिट भी हमारा ईयर ईयर भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। अब इस ईपीएस की बात करेंगे तो इस last quarter last year EPS था थ्री पॉइंट थर्टी वो बढ़ के हुआ फोर पॉइंट सिक्सटी फोर। तो ईपीएस भी हमारा अच्छा खासा बढ़त दिखा रहा हमारा, यानी तीन पॉइंट अट्ठासी से बढ़ के हुआ है चार पॉइंट चौंसठ। तो ईपीएस भी हमारा बढ़त देखने को मिली ईयर वाई क्वार्टर क्वार्टर वाई भी। तो मॉरल द स्टोरी है जो इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है बहुत अल्टीमेट है, इसमें बढ़त देखने को मिली, कंपनी अच्छे खासा प्रॉफिट में आई है और सेल्स में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला है। तो प्रॉफिट रहा है अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर वाई भी, ईयर वाई भी। इसका इंपैक्ट कैसा देखने को मिलेगा मंडे के दिन में थोड़ी देर में बताता हूँ आपको मैं। तो पहले इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं इस क्वार्टर में कितनी है। तो इस क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग सेम है, लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग इक्यावन पॉइंट टेन थी, वो बढ़ के हुई इक्यावन पॉइंट टेन सेम है। और एफ I की होल्डिंग तेरह पॉइंट अड़तालीस से बढ़ के हुए चौदह पॉइंट चौवन, एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। डी I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई इकतीस पॉइंट नाइन्टी एट से घट के इकतीस पॉइंट नाइन्टी एट से घट के तीस पॉइंट नाइन्टी वन करी है। गवर्नमेंट की होल्डिंग जीरो पॉइंट ट्वेंटी वन से घट के जीरो पॉइंट सत्रह हुई है और पब्लिक की होल्डिंग हो गई थ्री पॉइंट ट्वेंटी एट। तो आप देखेंगे इसका रिजल्ट का इंपैक्ट भी काफ़ी अच्छा है, इसमें एफ ने अपनी होल्डिंग भी बढ़ाई है। तो बहुत यानी मोरल द स्टोरी इसके अंदर चार रुपये का हमें डिविडेंड भी मिला है, साथ के साथ रिजल्ट भी अच्छा देखने को मिला है और सेल्स में भी इजाफा देखने को मिला है, बहुत अच्छा इंडिकेशन है। अब फ्राइडे के दिन ये साढ़े तीन परसेंट की तेजी के साथ ये बंद हुआ एनटीपीसी। अब यहाँ से और कितनी तेजी दिखाएगा वो उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए ओपन होता है एक सौ चालीस रुपये, हाई मारा एक सौ चौवालीस रुपये पे, लो मारा एक सौ अड़तीस का, फिफ्टी टू हाई इसका एक सौ बावन रुपये का, फिफ्टी टू लो है अट्ठासी रुपये पंद्रह पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने हमारे को चार परसेंट रिटर्न दिए, वन मंथ के अंदर इसने दस परसेंट रिटर्न दिया हमारे को, सिक्स मंथ के अंदर उन्नीस परसेंट रिटर्न दिया, ईयर टू डेट के अंदर इसने ग्यारह परसेंट रिटर्न दिया हमारे को पॉजिटिव में। यानी कि अभी तक लास्ट एक साल से हमें कंटिन्यूसली पॉजिटिव में रिजल्ट इम्पैक्ट दे रहा है। और अगर आपके पास है तो इंटरम डिविडेंड भी कंपनी देती है, जैसे कि इस क्वार्टर में इन्होंने चार रुपये का डिविडेंड दिया है। अगर आपके पास वैसे भी शेयर होते तो आपके पास अच्छा खासा डिविडेंड इनकम भी जनरेट हो जाती। अब चलिए चलते हैं इसका रिजल्ट का इंपैक्ट देखते हैं, रिजल्ट के अंदर कैसा आउटकम निकल के आएगा। देखिए रिजल्ट पे एक राउंडिंग बॉटम बन के आ रहा है अच्छा खासा, तो रिजल्ट पे डेली चार्ट पे एक राउंडिंग बॉटम बनना। देखिए अगर आप भी इसमें बाय करना चाहते हो तो एक सौ छत्तीस रुपए के स्टॉप लॉस से एक सौ पैंतीस के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं, इसमें फ्रेश एंट्री भी कर सकते हैं आप। अब यहाँ से मुझे लगता है जिस तरह से रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पे देखिए कल फ्राइडे के दिन अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ बाइंग हुई है और जिस तरह से ये डोजी बनी हुई है ग्रेवस्टोन डोजी, ये तेजी को दमखम दिखाएगी अब। तो यहाँ से देखिए आरएसआई भी हमारा 68 का अबव जा रहा है, तो यहाँ से देखिए ये सपोर्ट है ना अपना 52 हाई तोड़ेगा, तो यहाँ से पहला टारगेट मेरा एक सौ पचपन रुपये का रहने वाला है। यहाँ से आप सीधा सीधा एक सौ पचपन दिखाएगा, पहला टारगेट एक सौ पचास का, दूसरा टारगेट एक सौ पचपन रुपये का। इन दो टारगेट के बाय करिए, पैसे होल्ड के दस दिन के अंदर दोनों टारगेट हिट करते नजर आएंगे। अगर मंडे के दिन इसमें थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग होती है, आपको मौका मिलता है बाय करना तो बाय करिए, एक सौ पैंतीस के स्टॉप लॉस से बाय करिए, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग लाजमी है, बट रिजल्ट काफ़ी अच्छा रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा आपका मंडे के दिन से ही। तो देखिए इसमें आपको एक सौ पचपन के लेवल दस दिन के अंदर तेजी से देखने को मिलेंगे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.